नासली गंज में पाच खंटे के गहन मिशन के नासी गंज प्रखंड के धूस लक्र इस्थित आरा नहर हाइडरल बिजली आफिस के पीछे नहर से वनविभाग के टीम ने पाच खंटे के गहन मिशन के क्रम में मगरमच को बुधवाल देर शाम पकड़ा वही मगरमच सुबह से ही प्रखंड शेत्र के आरा नहर में देखा गया नहर के समीब उपस्तित लोगों ने उक्त मगरमच को देखते ही स्थाने पुलिस वनविभाग को सुचित किया सूचना मिलते ही चार दरजन से अधिक संख्या में वनविभाग के अधिकारी पूरी तयारी के साथ मजबूत एक दरजन जाल रस्सा चलंत नाओ समीत इस खेत्र के पूरे आरा नहर की नाका बंदी कर दी अंततह देर शाम धुस इस्थित आरा नहर हाइड्रल कार्यालाई के समीब जाल में पूरी तरह से उक्त मगरमच घिर गया इस बार विभाग के टीम पूरी तयारी के साथ आई थी पूर्विकी भाती जाल भी भाली भरकमव मजबूत था विभाग के फॉरेस्टर अमित कुमार के नेतित्यु में उक्त ऑपरेशन सफल हुआ उक्त अधिकारी ने बताया कि उक्त लगभग 20 फिट का मगरमच बहुत विशाल था उसे पकरना अनिवार था अन्यता कभी भी किसी भी मवेशी या मनुश्य को खत्रा पह शकत के बाद 25 की जंख्या में लगे विभागे टीम के अठक प्रयास और सहयोग से रिस्क्यू सफल हुआ और उसे पकर कर बाहर निकाला गया इतना भारी भरकम था कि जाल के गिरफ्त में आने के बाद भी एक से देर घंटे विभाग की तीम के पानी से बाहर निकालने में समय लगा उक्त मगरमच को देखने के लिए विशाल जन सलाब उमर पड़ा अंधीरा होने के बावजूद लोग मुबाइल का लाइट जला कर उसे देखने के लिए अंध तक डटे रहें वन विभाग के अधिकारी ने बताया कि इसे जाल सही तले जाया जाएगा और वर्य अधिकारियों के निदेश पर आगे की करवाई की जाएगी इसके पकड़े जाने पर लोगों ने और वन विभाग की टीम ने रहत ले बताते चले कि उक्त मगरमच पहली बार 23 अगस्त को अकोड़ी गुला नहर में देखा गया था उसके बार डेहरी में डेहरी में वन वि सुनील यादव, गोपी यादव, छोटू यादव, मुन्ना, रिजेश, शागर, विकास मित्रलाल मोहर प्रसाद, रहमत हुसैन सहित अन्य लोग का सहयोग रहा रोहतास से रवी कुमार की रिपोर्ट